हलो प्यारे दोस्तों कैसे हैं I hope सभी अच्छे होंगे सभी गुड मॉर्निंग जैसरी कृष्णा तो आज हम modern history आधुनिक भारति इतियास कंद्री के नए topic लेके आपके सामने हाजी रहे आज हमारा topic क्रिप्ष मिशन क्रिप्ष मिशन इनकी शेनाई लगातार मित्र राष्णों को प्राजित करती जा रहे थी उस समय England की हालत वेहद ही ज़यदा जिंता जानक Mog ता वेहद ही ज़यदा ख्राब थी लगातार अगर हम बात करें भारत के सिती भारत उस समय अंग्रेजियों का गुलाम था या उपनीवेश्था और भारत इंग्लेंड का सबसे बड़ ऐपनी वह स्ता लगातार जापान कि शेना बढ़ती जान रही तो अंग्रेज्जों को ये समश्या पैदा हो गई कि लगाता रिष्शी परकार जापन आगे बढ़ता रहा तो भारत के उपर भी कबजा कर लेगा और मित्र देशों ने ये दवाव बनाया कि आप किसी भी परकार से चाहे भारत के सामने आप कोई परलोगन रखे या जूट बोले किसी भी परकारशा भारत का समर्तन प्राप्त करें उसी चीज को प्राप्त करने के लिए इससे पहले अगस्त प्रस्ताव आ चुका था जिसको ऐस्विकार कर दिया गाय था और उसके बाद अब आय था क्रिप्स प्रस्ताव या Crips Mission 1942 में अब इससे घोषना की बात करने तो इसकी घोषना 11 मार्च 1942 को लंदन में के गई थी उस समय दित्ते विशुद चल रहा था मुख्य एजंडा क्या था दित्ते विशुद में भारतियों की साहता प्राप्त करना अब ये जो मिशन था इससे घोषना आप देखना है 11 मार्च कोई और ये भारत पहुंच था 23 मार्च कोई अब आप सोच रहेंगे इतनी जलदी पहुंच जाता है क्योंकि अंग्रेजों का स्वार्थ छिपा हुआ था अब बग अग्रेजों की आलत खराब हो रही है 11 मारच को गोशना कर रहे है और 23 मारच को ये भारत पहुंच रहा है इसके अध्यक्ष की बात करें Strayford Crips अध्यक्ष इसको बनाएगा था Strayford Crips को इसका अध्यक्ष बनाए गया था कारण अगस्त पस्ताओं की ऐसेफल उद और जापान लगातार बढड़ता ही जा रहा था इसके सदेश्य की आध्यक्ष। इसके अनदर सदेश्य थे इसको एक थोड़ा साप समझेगे यहाँ पर जापान था वो लगातार रंगोनिया बर्मा पहले नाम इसका बर्मा था यहाँ तक पहुंच चुका था और इसके बाद अगला टार्गेट इंडिया था इसको देखकर अंग्रेजों के स्तिती खराब हो गए थी लगातार इंग्लेंड के उपर अमेरिका और रश स्टेट की घोषणा पहला अंग्रेजों का कि हम आपको डॉमिनेंड स्टेट का दरजा दे देंगे कॉंग्रेशन इसका विरोध गया कॉंग्रेशन ने कहा कि यह मांग तो हमने 1928 में रखे थी तब तो आपने दियानी अगस्त प्रस्तावाए तब भी आप यही मांग रख रखता है तो इसका भी विरोध गया है कि भारत जब आजाद हो जाएगा उसके बाद केशीव से समंद रखेगा यह बहुत बाद की बात है भारत इसमें बाद में निर्धारत करेगा सेकेंड समविदान सबागे गठन का प्रावदान अब सेकेंड लाल चीद है का अब आप सीदुत मनोनीथ को त्याएंगे मनोनीथ वो आएंगे जो मुद्फ हो चूंकि यह बहुत बिघा thou था अब देखिए उसमें ब्हुत सारी प्रां wollte अधिक रियास्ति ठी और जिस भी भारत के समछन विश्वास नहीं था उपना अलक्त समिधान अपना सकता है ऐसी स्थितें में भारत के b嫁पक के बहुत अधिक कि आज भी आप देख रहे हैं कि शीवी मुद्धे पर एक सहमती बनाना कितना मुस्कुल हो जाता है और उस समय तो इतनी अधिक रियासते थी अपने-पने सभी के स्वारत कैसी के भासा के आदार पर कि धर्म की आदार पर किसी अने कारण से उन सभी को एक करना मैं समस्ता हम बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट था और इस चीज़ को अपना लेते तो मेरे ख्याले से भारत कभी हो नहीं सकता था क्योंकि आपने देखांगा अभी आपने कुछ दिन पहले जम्मू कस्मिर में आर्टेकल 370 खतम किया है उससे पहले ज पर गांधी जी आपना स्टेटमेंट जाते है कि पोस्ट पूचा जाते है दौबड़ी जी को अगे कि यह आगे की तितीका चेक है जिसका बैंक बंद हुने वारा है। सकते हैं कि मुस् ogni समय दाने अपने आदीकार थी यह तो विल्कुल आ रहा था लेकिन पहली बात मुस्म लीग ने कहा कि समें और प्रत्थक निर्वाचंञ परणाली के बारे में वरनाभर नहीं कर रहा सपस्ट रूप से पाकिस्तान के निर्माण या अलग राष्ट के निर्माण की बात इसमें नहीं क्या रखिये इस परकार मुस्लिम लीग के दौरा भी इसका एक परकार से ऐस्विकार कर दिया गया तो क्रिप्स मिशन या क्रिप्स मिशन से क्रिप्स प्रस्ताव से मैताफ़न बातें ही बनती है इसको मैंने बहुत अच्छी तरह सेक्स्रेंट कर दिया अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब जलूर करें वंदे मात्रम